ओके, तो class 11 फ़र्स्ट ईयर के हम लोग physics के Important Questions देखेंगे। इसमें लॉन्ग और शॉर्ट जो कि चैप्टर के दरमियान में से आ सकते हैं वो सब शामिल होंगे। जस्ट लॉन्ग नहीं बल्कि लॉन्ग भी शामिल होंगे और शॉर्ट भी शामिल होंगे जो चैप्टर के दरमियान में से आ सकते हैं। एक्सरसाइजेस के एंड में से कौन-कौन से आ सकते हैं उसके लिए एक अलग वीडियो अपलोड हो जाएगी। चैप्टर नंबर 1 मेजरमेंट से स्टार्ट करते हैं। आप लोगों के पास जो मेजरमेंट है वो बेसिकली इतना Important चैप्टर नहीं है, बट जो Important चीज़ें हैं उनको मेंशन कर लेते हैं। आपके पास जो ये दो यूनिट्स हैं ये लाजमी करके जाने हैं आपने, डिफरेंस बिटवीन सप्लीमेंट्री यूनिट्स, मैं इसको ज़रा ब्रॉड कर लेता हूँ, ओके, और जिसमें रेडियन एंड स्टीरेडियन शामिल होगा। ठीक हो गया, ये स्टीरेडियन शामिल है तो रेडियन, ये स्टीरेडियन हो गया, इसकी डेफिनेशन, इसका फार्मूला, और रेडियन, रेडियन में जो ये डेरिवेशन हुई हुई है ये चैप्टर नंबर 5 में भी इंक्लूड है, लेकिन अभी आपने यहाँ से भी कर लेनी है और इसका फार्मूला भी, स्टेरेडियन का फार्मूला भी कर लेना है। तो सप्लीमेंट्री यूनिट्स Important है चैप्टर नंबर 1 में। ठीक हो गया। साइंटिफिक नोटेशन इतना Important नहीं है। इसके बाद हम लोग देखते हैं, इसके बाद जो सबसे ज़्यादा Important है वो आप लोगों ने शॉर्ट में कर लेना है एरर्स, जिसमें टाइप्स ऑफ एरर्स, सिस्टमेटिक और रैंडम, पर्सनल, ये सब शामिल हैं। ठीक हो गया। अनसर्टेनिटी और उनके रूल्स, ये जो सम कैसे करते हैं, प्रोडक्ट किस तरह करते हैं, ये मेन मेन आपको आना चाहिए इस चैप्टर में से। एंड लास्टली आपको जो मोस्ट Important इस टॉपिक चैप्टर में ग्रिप होनी चाहिए वो होनी चाहिए डायमेंशंस पे। ठीक हो गया, डायमेंशंस, ये, ये जो मोस्ट Important टॉपिक है डायमेंशन ऑफ फिजिकल क्वांटिटीज, इस पे आपको मोस्ट Important ग्रिप होनी चाहिए कंप्लीट। इसकी फ़ायदे, इसके क्या क्या नुकसान हैं, इसके किस, ये जो टर्म्स Important क्या हैं, इसकी कांस्टेंट डायमेंशन लेस होता है, और जो मेन मेन इक्वेशंस हैं 15-16 जो दी हुई हैं, वेलोसिटी, एक्सेलरेशन, फोर्स, मोमेंटम, इन सब की आपको डायमेंशन निकालनी आनी चाहिए जिसमें लिमिटेशंस हों। और ये कुछ एग्जांपल्स हैं, मतलब डायमेंशन का टॉपिक आपने ए टू जी कंप्लीट प्रिपेयर करना है, इससे किस तरह फार्मूला बना सकते हैं। इसके बाद आप लोग जाएंगे चैप्टर नंबर 2 पे, वेक्टर्स एंड इक्विलिब्रियम पे। वेक्टर्स एंड इक्विलिब्रियम में जो मेन फर्स्ट Important टॉपिक है वो है यूनिट वेक्टर्स, ये आपने शॉर्ट के लिए प्रिपेयर करना है। ठीक है, और मैं इसका कलर चेंज कर लेता हूँ ब्लैक। इसके बाद आप लोगों ने Vector addition by rectangular components, तमाम किताबों में, नई पुरानी सब किताबों में ये मौजूद है। यूनिट वेक्टर वगैरह ये सब जो मैं बता रहा हूँ ये सब किताबों में मौजूद है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, लेकिन लॉन्ग के लिए है। Vector addition by rectangular components, ये सारा टॉपिक। इसके बाद एक ये आ, सब किताबों में ये एग्जाम्पल है जिस आ, इस किताब में असेसमेंट के नाम, असाइनमेंट के नाम से है, जिसका आंसर 120 डिग्री है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जिसमें तमाम फोर्सेस बराबर होती हैं और आपने उनके दरमियान का एंगल निकालना होता है। तो ये सब बच्चों ने करनी है। 120 डिग्री इसका आंसर है, ये अपनी किताब में देख लीजिएगा आप लोग। Product of vectors most important, जिसमें स्केलर उसकी प्रॉपर्टीज़ और वेक्टर और उसकी प्रॉपर्टीज़ शामिल हैं। स्केलर प्रोडक्ट सारा और वेक्टर प्रोडक्ट भी सारा उनकी प्रॉपर्टीज़ के साथ। ठीक हो गया, स्केलर और वेक्टर। ठीक है, यहाँ पे है vector with their properties. Properties इनकी आपने हर बच्चे को पाँच पाँच लाजमी आनी चाहिए। टॉर्क शॉर्ट नोट में आता है कि इसमें नोट लिखें टॉर्क। इसके बाद जो लास्ट है वो है टाइप, इक्विलिब्रियम का टॉपिक है, तो ये आपने जस्ट रीड कर लेना है। ख़ास तौर पे इसकी जो टाइप्स हैं, dynamic, static, dynamic rotational, dynamic translational, उसकी कंडीशंस, तो ये जस्ट आपने शॉर्ट के लिए पढ़ लेनी है। ठीक हो गया, शॉर्ट के लिए। इसके बाद आप लोग मूव करेंगे चैप्टर नंबर थ्री पे। Chapter three forces and motion. शुरू में कोई इतना ख़ास इसमें टॉपिक नहीं है बिकॉज ये नाइन्थ क्लास वाले ही टॉपिक है। ये चैप्टर मेनली स्टार्ट होगा आपका फोर्स एंड मोमेंटम से, ये इम्पल्स से। तो ये कह लें कि आप three point in moment linear momentum से स्टार्ट होगा। तो ये शॉर्ट के लिए इसमें न्यूटन का सेकंड लॉ जो ड्राइव हो रहा है, ये इम्पल्स, डिफाइन इम्पल्स, उसका यूनिट, उसकी डायमेंशन, ये टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इलास्टिक इन इलास्टिक कोलिजन और इसकी इलास्टिक कोलिजन इन वन डायमेंशन, ये तमाम डेरिवेशन जो इसकी डेरिवेशन है मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये सारा जिसमें वी वन डैश और वी टू डैश निकालना होता है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट लॉन्ग है। ठीक है, ये सारी कैलकुलेशन हुई हुई आपकी किताबों में, ये आपने प्रिपेयर करनी है विद देयर केसेस। इसके कुछ किताबों में केसेस भी हैं, तो इधर ये एग्जाम्पल में हुई हुई हैं, तो आपने इसके केसेस समेत करना है। ठीक है, केसेस भी करने हैं इसके।
इसके बाद जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है प्रोजेक्टाइल मोशन। यस, ये आपने सारा का सारा प्रिपेयर करना है, ऑल इंपॉर्टेंट। ये प्रोजेक्टाइल मोशन ख़ास तौर पे इसकी हाइट, रेंज और टाइम जब निकालते हैं तो ये मैक्सिमम हाइट, टाइम एंड यहाँ पर होगा रेंज, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक हो गया। ये इसका मतलब इससे रिलेटेड जो भी कैलकुलेशन, डेरिवेशन या क्वेश्चन आ रहा है वो इंपॉर्टेंट है, प्रोजेक्टाइल मोशन। चैप्टर नंबर 4 पे मूव ऑन करते हैं, वर्क एनर्जी, यूनिट 4। फर्स्ट टॉपिक में इतना कोई ख़ास इंपॉर्टेंट नहीं है। देन सेकंड में आपने करना है यहाँ से start, work done in gravitational field. अगर आप लोग करना चाहें तो ये कर लीजिएगा prepare. Work done by variable force, ये कभी कभार आ जाता है, रैंडमली इंपॉर्टेंट है, नोट के लिए इंपॉर्टेंट है, वरना ये जो मो-, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। Work done in gravitational field is independent of path followed, कि वो रास्ते पर डिपेंड नहीं करता, जिस मर्जी रास्ते से काम करें वर्क की वैल्यू सेम आती है ग्रेविटेशनल फील्ड में। ये इसकी स्टेटमेंट भी लिखी हुई है। तो ये आपने पूरा टॉपिक प्रिपेयर करना है अच्छे से, ठीक है। यहाँ तक पावर इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये शॉर्ट के लिए, लॉन्ग के लिए नहीं। लॉन्ग के लिए ऊपर वाला टॉपिक इंपॉर्टेंट है, और ख़ास तौर पे शॉर्ट में जो ये प्रूव है एफ डॉट वी वाला, ये रहा, ये बहुत आता है बार बार शॉर्ट में। एनर्जी में आपके पास absolute potential energy, very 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 important. Last time जितने भी एग्जाम हुए हैं जिस मर्जी बोर्ड के, उसमें एक एग्जाम में सुबह या, या फर्स्ट या सेकंड शिफ्ट या जो भी फर्स्ट एनुअल सेकंड एनुअल, सब में एब्सोल्यूट पोटेंशियल एनर्जी लाजमी आया है इसकी फुल डेरिवेशन के साथ। इसके साथ ही एस्केप वेलोसिटी भी है, ये भी इक्वली इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आप लोग आ जाएंगे, ये आप लोगों ने रीड करके जाना है, रिन्यूएबल और नॉन रिन्यूएबल, रिन्यूएबल सोर्सेज कौन कौन सी रिन्यूएबल हैं, रिसाइकल हो सकती हैं, कौन सी नॉन रिसाइकल हो स-, नहीं हो सकती रिसाइकल, ये सारी करनी है आपने। अ, मतलब इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन कभी कभार नोट आ जाता है इन पे। इसके बाद आप लोगों के पास आता है chapter 5, rotational and circular motion, one of the most important chapter. ये मतलब ये उन चैप्टर में से हैं जो मैं मशवरा दूंगा कि सारा करके जाएं कंप्लीट, लेकिन अगर इन, फिर भी इनमें से इंपॉर्टेंट देखें तो एंगुलर मोशन क्या होता है आपको पता होना चाहिए, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट पता होना चाहिए आप लोगों को shortly, angular acceleration, angular velocity, ये सब, ये इनके जो रिलेशंस हैं वो लाजमी करके जाने ड्राइव, जैसे S is equal to R theta linear और एंगुलर के दरमियान, V is equal to R omega, A is equal to R alpha, ये तीन रिलेशन ड्राइव हुए होंगे, ये आप बच्चों ने लाजमी करके जाने हैं। Centripetal force very important long के लिए, डेरिवेशन सारी हुई हुई है। टॉर्क, अच्छा ये बैंकिंग ऑफ रोड इंपॉर्टेंट है, ये banking of road. Torque and moment of inertia इतना नहीं है important. Conservation of angular momentum short के लिए इंपॉर्टेंट है, ये वाला नई चीज़ है। अच्छा, इसमें जो ये वाला टॉपिक है काइनेटिक रोटेशनल एनर्जी, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है जब इसके साथ हम ज्वाइन करेंगे डिस्क एंड हुप, क्योंकि ये लाजमी आता है for disc and for hoop भी होगा। यहाँ पे हुप की कैलकुलेशन उन्होंने लीव की हुई होगी शायद कि अपने करने के लिए। ये आता है फॉर डिस्क, फॉर हुप, और बोर्ड में आजकल आ सकता है फॉर स्फेयर। ये तीनों आपने प्रिपेयर करके जाने हैं, ठीक है। Sphere, real and apparent weight important है, इसके तमाम केसेस। आर्टिफिशियल ग्रेविटी इंपॉर्टेंट है, इसकी एक वो फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट करनी होती है, यहाँ पर मौजूद है। यस, ये, ये पूरी डेरिवेशन इंपॉर्टेंट है। आर्टिफिशियल सैटेलाइट इंपॉर्टेंट है, ये चैप्टर पूरा इंपॉर्टेंट है, ये बार बार पेपर में टॉपिक है। इसकी ऑर्बिटल वेलोसिटी, ये, अ, जियोस्टेशनरी ऑर्बिट का रेडियस बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें रेडियस ड्राइव करना होता है। देखें ये रेडियस ड्राइव किया हुआ है, इसकी वैल्यू भी कैलकुलेट करनी है आपने। चैप्टर, अ, अब आ जाएगा सिक्स, फ्लूइड डायनामिक्स, ये इंपॉर्टेंट है शॉर्ट के लिए। Stokes law and fluid friction, terminal velocity, इससे रिलेटेड शॉर्ट आता है कि जो फॉग ड्रॉपलेट है क्यों लगता है कि वो हवा में एक जगह स्टक हुआ हुआ है, इसकी वजह इसी से एक्सप्लेन करनी है टर्मिनल वेलोसिटी से, और इसकी ये डेरिवेशन जो हुई हुई है सारी। इसके बाद दो इक्वेशंस हैं, equation of continuity very important और बर्नौली इक्वेशन वेरी इंपॉर्टेंट। बर्नौली के साथ इसकी एप्लीकेशन भी आ सकती है, ये सारी इंपॉर्टेंट इसकी डेरिवेशन हुई भी है। बर्नौली के साथ इसकी एप्लीकेशन भी आ सकती हैं। फिल्ट, फिल्टर पंप, ऑटोमाइजर, वेंचुरी रिलेशन, टॉरिसेली थ्योरम, ये तमाम इसकी एप्लीकेशंस आप लोगों ने अब इनकी डेरिवेशन के साथ करके जानी है। ये वेंचुरी मीटर या वेंचुरी इक्वेशन, ठीक हो गया।
Chapter 7 oscillations, simple harmonic motion की डेफिनेशन आनी चाहिए आपको, डिफाइन, ये डेफिनेशन लिखी हुई है उसकी, इसका टाइम पीरियड, इसका फ्रीक्वेंसी रिलेशन ये आने चाहिए आपको। हाँ, यहाँ से ही मेन चैप्टर स्टार्ट होता है, circular motion and simple harmonic motion को जब इक्वेट किया जाता है, बराबर रखा जाता है, उसमें आपके पास तीन चीज़ें कैलकुलेट की जाती हैं, डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी एंड एक्सेलरेशन। ये तीनों की डेरिवेशन इंपॉर्टेंट है। इसमें रैंडमली हुई हुई है, लेकिन इसमें, अ, ये वेलोसिटी, वेलोसिटी तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसका फार्मूला ये बन जाता है ये वाला। ऊपर एक्सेलरेशन होगा वो भी आपने करना है। सिंपल पेंडुलम इंपॉर्टेंट है, टेंथ में भी इंपॉर्टेंट था, इधर भी इंपॉर्टेंट है। इसकी डेरिवेशन थोड़ी एडवांस है। Energy conservation in simple harmonic motion most important, कि थ्रू आउट सिंपल हार्मोनिक मोशन में instantaneous at mean and at extreme सब पे सेम रहती है एनर्जी। बाकी फेज इंपॉर्टेंट है। रेजोनेंस शॉर्ट के लिए आप लोगों ने देख लेना है, रेजोनेंस कभी कभार आ सकता है। ये डैम्प ऑसिलेशन इतना नहीं है। चैप्टर 8 वेव्स, ये ऊपर सारा शॉर्ट है, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। पहला जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो ये है स्पीड ऑफ साउंड, जिसमें जो न्यूटन मेथड है, अ, जो न्यूटन ने कैलकुलेट किया था वो, देन उसकी, अ, लेप्लास ने करेक्शन की थी, तो ये सारा इंपॉर्टेंट है जिसमें लेप्लास करेक्शन शामिल है उसी टॉपिक में, और correct value of sound calculate की थी। इसमें जो बाकी इंपॉर्टेंट है ये effect of pressure and temperature, इसकी छोटी सी कैलकुलेशन है लेकिन टेम्परेचर वाले की ज़्यादा है, तो ये सा, ये दोनों इंपॉर्टेंट है। इसके बाद ये, अ, इंटरफेरेंस शॉर्ट में, जिसमें इसका दो टाइप्स हैं, कंस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव। ये रहा कंस्ट्रक्टिव, कब कंस्ट्रक्टिव होता है और कब डिस्ट्रक्टिव होता है, ये कंडीशन लाजमी याद करके जानी है। और उसके बाद ये ओपन पाइप क्लोज पाइप्स हैं बस। स्टेशनरी वेव्स आ गई, इंपॉर्टेंट है ये।
अब ये जो इसकी टाइप्स आ जाएंगी, ये stationary waves in a stretch string very important. इसके बाद open pipe, close pipe, organ pipes आ जाएंगे। ये ऑर्गन पाइप्स जिसमें one end open, one end close, ये सब इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट हार्मोनिक, ये तमाम इसकी कैलकुलेशन ईजी है बहुत, ये आपने सब करके जानी है। और लास्ट में डॉपलर इफेक्ट, डॉपलर इफेक्ट के तमाम cases with all cases it's important. इसके बाद आप लोग जाएंगे चैप्टर नंबर 9 पे, फिजिकल ऑप्टिक्स पे। नेचर ऑफ लाइट शॉर्ट में आता है अक्सर, वेव फ्रंट इंपॉर्टेंट है शॉर्ट के लिए, कभी कभार लॉन्ग में नोट भी आ जाता है इस पर, लेकिन वेव फ्रंट आप लोगों ने करना है। हाइगन्स प्रिंसिपल का जो दो रूल्स हैं वो करने, या पॉस्टुलेट जिसे कहते हैं। इंटरफेरेंस ऑफ लाइट वही हो जाएगा जो पिछले चैप्टर में पढ़ा था, वहाँ पे साउंड था, यहाँ पे लाइट है, बस थोड़ी सी वर्डिंग चेंज है। ये कंडीशन लाजमी बच्चों आपने तैयार करनी है कि कब किस कंडीशन पे ये कंस्ट्रक्टिव होता है और किस कंडीशन पे ये डिस्ट्रक्टिव होता है, लाजमी प्रिपेयर करना है। Young double slit experiment long में इंपॉर्टेंट है, सारी कैलकुलेशन के साथ। माइकल, माइकलसन इंटरफेरोमीटर लॉन्ग में इंपॉर्टेंट है। और diffraction grating, diffraction of a single slit और आगे ग्रेटिंग आएगा, डिफ्रैक्शन ग्रेटिंग वेरी इंपॉर्टेंट। और ये Bragg's law, x ray crystal, ये सब इंपॉर्टेंट है इस, अ, चैप्टर में। ब्रैग्स लॉ, ये हाँ ये रहा, ये पेपर में आता है अक्सर, लेकिन ये वो लॉन्ग होता है जो बिल्कुल लास्ट में होता है, आप उसको छोड़ सकते हैं अगर आप लोग चाहें तो। Polarisation of light very important, ये लॉन्ग में भी आता है, शॉर्ट में भी आता है, तो ये आप बच्चों ने इस तरह तैयार करना है कि अगर शॉर्ट में आए तब भी प्रिपेयर कर सकेंगे और लॉन्ग में आए तब भी। इसके बाद लास्ट चैप्टर है आपके पास थर्मोडायनेमिक्स, इसमें से एक लॉन्ग पिक होता है। First law of thermodynamics important short के लिए।
इसकी एप्लीकेशन फर्स्ट लॉ की, इनको सब में से पास करवाना है। आइसोकोरिक, आइसोबैरिक, आइसोथर्मल, एडियाबैटिक, ये तमाम चार प्रोसेस इंपॉर्टेंट हैं। इनकी कंडीशन क्या क्या होती हैं सब। इसके बाद ये C P minus C V is equal to gamma, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट लॉ है। ये, ये जो प्रूव है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। C P minus C P minus C V is equal to R, ये बड़ा इंपॉर्टेंट प्रूफ है। हीट इंजन इंपॉर्टेंट है, जिसमें Carnot engine, sec-, second law of Newton के बाद ये कार्नॉट साइकिल, ये Carnot engine very important. Second law of, of thermodynamics करना है आपने, जैसे यहाँ पे मेंशन है ये, और इसके साथ ही आप लोगों ने, अ, कार्नॉट इंजन कर लेना है। तो कार्नॉट इंजन करने से आपका हीट इंजन भी कवर हो जाएगा, तो इस टॉपिक से आपके दोनों टॉपिक रिवाइज हो जाएंगे और तैयार भी हो जाएंगे। एंट्रोपी आपने एंट्रोपी एंड में होगा, शॉर्ट के लिए करना है, ये शॉर्ट के लिए करना है। तो डेट्स इट। ये आप लोगों की किताब फर्स्ट ईयर की जो physics है उसके Important Questions हैं। अम, एक्सरसाइज के न्यूमेरिकल और short questions मैं अपलोड कर दूंगा बाद में, अभी आप लोग ये प्रिपेयर करें।